ये मामला उठा इरफान पठान और बाबर आजम की एक कंट्रोवर्सी से। ये पूरा मामला क्या है आपको वीडियो के ज़रिए समझाएँगे, लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि जहाँ पर पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम और इरफान पठान के बीच में कुछ हाथापाई की खबरें सामने आ रही हैं। क्या ये हाथापाई थी या बहस, हम आपको अच्छे से बताएँगे और इसकी क्या वजह थी ये भी आपको बताएँगे। दरअसल दोस्तों, यहाँ पर जैसे ही बाबर आजम जीतकर ग्राउंड से बाहर आए तो इरफान पठान उनके एक इंटरव्यू के लिए उनसे दरख्वास्त करते हुए दिखे, जिसके बाद ये खबर सामने आई कि बाबर आजम ने उनको सिरे से नकार दिया और बहुत ही रूड तरीके से ये बात की मनाही करी। साथ में जो बाबर आजम के साथ पाकिस्तान के ऑफिशियल्स थे उन्होंने भी इरफान पठान से बीच में हस्तक्षेप करने की बात सामने रखी। ऐसे में ये पूरा मामला तब सामने निकल कर आया जब इरफान पठान पिछले मैच में राशिद खान की जीत के बाद, बल्कि ये कहें कि पाकिस्तान को हराने के बाद राशिद खान के साथ नाचते हुए दिखे थे, जिससे कहीं ना कहीं पाकिस्तान बौखलाया हुआ था, भन्नाया हुआ था। इसके अलावा यहाँ पर इरफान पठान ने खुद लाइव आकर अपनी ये बात रखी और इस पूरे मामले के बारे में अपनी मुँह ज़ुबानी बताया, जहाँ पर उन्होंने कहा कि शायद पाकिस्तान इस बात से बौखलाया हुआ है कि उन्होंने राशिद खान के साथ उनकी जीत पर जश्न मनाया था, लेकिन वो ऐसा इसीलिए करते हैं क्योंकि जब कोई छोटी टीम आगे बढ़कर अच्छा प्रदर्शन करती है तो उन्हें खुशी होती है। आज जब पाकिस्तान की टीम जीती तो उन्होंने उनकी तारीफ़ करने के लिए, उनको बधाई देने के लिए ही इंटरव्यू की दरख्वास्त की थी। हालाँकि पहले ही स्टार स्पोर्ट्स की टीम है जहां के लिए अभी कमेंट्री करते हुए आपको दिखेंगे इरफान पठान। उन्होंने पहले ही, यानी कि बाबर आजम ने पहले ही स्टार स्पोर्ट्स की टीम को इंटरव्यू देने के लिए मना कर दिया था, लेकिन इरफान पठान ने बताया कि अगर इरफान पठान यहाँ पर उनसे खुद दरख्वास्त करेंगे इंटरव्यू के लिए तो शायद वो मान जाए, लेकिन जिस तरह से डिसरिस्पेक्टफुल और रूड अंदाज बाबर आजम ने अपनाया और ये उनको कहा कि जो मेरे मुल्क के ख़िलाफ़ जश्न मनाता है मैं उसको इंटरव्यू नहीं दूंगा, ये कहना कोई भी तुक वाली बात नहीं थी। और इस पर ही प्रतिक्रिया देते हुए इरफान पठान ने कहा कि मुझे नहीं लगता कि कोई भी भारतीय खिलाड़ी इस तरह का डिसरिस्पेक्टफुल बर्ताव करता और उन्हें बाबर आजम से ऐसी उम्मीद नहीं थी। साथ में ये भी देखा जा रहा है कि इस पूरे बर्ताव के बाद इरफान पठान के फैंस, भारतीय टीम के फैंस और भारत के लोग बाबर आजम के बर्ताव से बेहद नाराज़ हैं।